न्यूज स्पॉंसर ड्वाइस सुपर 35 कोचिंग इंस्टिटूट रीवा रीवा जिले की पहड़िया गाउं में बनी ठो सबसिस्ट प्रबंधन कच्रा प्लांट पे भारी अनिमित ताएं देखी जा रही है कच्रा प्लांट में मृत प्रस्वों को जलाने के लिए एलेक्ट्रोनिक मशीन तो है लेकिन मशीनों में जलाया नहीं जाता बलकि जमीन में गार दिया जा रहा है जिसकी वज़े से आसपास की इलाके में भारी दुरगंध है इस बात की जानकारी जब ग्रामीरों को मिली तो ग्रामीरा क्रोसित होकर कच्रा प्लांट पहुचे ग्रामीरों के साथ समासेव को के द्वारा इसका विरोध किया गया जानकारी के अनुसार एक जानवर जलानी के लिए 70 डीजल मिलता है जिसकी ब्लैक मेलिंग की जाती है प्लांट में सैकडों की संख्या में इस तरह से जानवरों को दफनाया गया और डीजल की ब्लैक मेलिंग की गई कच्रा प्लांट के कर्मचारी ने डीजल ब्लैक मेलिंग और मृत परशों को जमीन में गाड़े जाने को स्विकार किया और अपनी कर्मचारियों की लापरवाही रिश्वत खूरी की बाद भी स्विकार की है मौके पर तहसीलदार नगर निगम की टीम पहुँची लेकिन कच्रा प्लांट की जवाबदार कर्मचारी और अधिकारी नदारत रहे यहां तक कि घोरला परवाही भी सामने आई ना तो प्लांट की मसीने चल रही थी और ना ही कोई आपरेटर वहां मौजूद था वही अनिमितताओं को देखते वे तहसीलदार और इंजीनियर ने कर्मचारियों को फटकार भी लगाई कमचारी जैसे भी और मशीनों को खराब होने का बहाना बताएं और जिस जगह पर मरत प्रश्मों को जला जाता है वो मशीन भी कई दिनों से खराब पड़ी बताई गई वहीं आसपास इतनी बदबु फैली हुई थी कि उसकी वज़व से तहसीलदार और नगर निगम की टीम को भी समस्याओं को सामना करना पड़ा जिसके बाद तहसीलदार के माध्यम से जिला कलेक्टर और नगर निगम कमिशनर को जानकारी दी गई तो कड़ी कारवाई की बात कही गई है ग्रामेडों का कहना है कि जब तक अनिमतिताएं खत्म नहीं होंगी तब तक परदर्शन चलेगा और इसी तरीके से कारवाई चलती रहेगी आई आपको दिखाते हैं पूरा वीडियो और फिर सुनाते हैं जवाबदारों ने क्या कहा पहडिया गाउ में बना ठोस अफशिष्ट कचड़ा प्रबंधन जहां पर कचड़ा को इकठा किया जाता है डिस्ट्रॉय किया जाता है लेकिन नियमों को ताक में भी रखा जाता हैं आपको ये वीडियो दिखा रहे हैं कि कचड़े का निस्तारन नहीं हो रहा है बलके इसको डम किया जा रहा है कई महीनों से कचड़ा होता है जिसके वज़े से आसपास के रहवासी इलाकों को परिशानियों के सामना करना पड़ता है गंध से बद्बू से लोग परिशान है हम आपको दिखा रहे हैं ग्रामेंड लोगों का आरोप है कि यहां कचड़ा में जो जानवर आते हैं शहर के उन जानवरों को जलाया नहीं जाता बल्कि दफनाया जाता है गाड दिया जाता है जिसके बज़े से लोग लगतार जो यहां के मैनेजर है वो कहना है उनका कि जानबरों को केबल डिश्ट्रॉई किया जाता है लेकिन लोगों का आरोप है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है यह आप देख रहे हैं कि हड़ी है और इसको गलाया नहीं गया जलाया नहीं गया बलकि यूँँ फेक दिया गया है कुछ लोगों का आरोप यह भी है कि जिस जगह पे जानबर को गाड़ा गया है वो जगह यह है अगर जेसी पी और डंपर के माद्यम से इसको निकाला जाता है तो यहां मृत जानबर मिलेगी उसके अपशेस मिले गए गया यह जो यह कटड़ा खुले में आरा तो इसका ल कर दिखांग है किसा लिठी इसका लिखा लिख तो इसका लिखांग है कि सकत है तो आपके में आप उयक्व कि यह बताइए यह बताइए सुनिए सुनिए साहब आपके डैजिक नेशन क्या है यहां पर डैजिक नेशन बताइए बागे मात आप ये बताएं अपने नेशन तक बताने ने से घतरा रहे हैं ना तो ये अपना बता रहे हैं और नियम को ताग में रखा याद यह बताएंगे कि यह इनका कार्ड है लेकिन सराज यह बताएं कि जब आप यहां पर आये तो ना तो कोई आफीसर था ना कोई प्रबंधक था सारी जैसीवी सारे प्लांट बंद होगे अच्छानक यहां ने खराप क्या लिया जाएगा आपको क्या कि यहां जो भी आप लोगों की रिखायत्ति कि जानवर गाड़े गए जी हना में बहुत पर गई वहां पर उत्व प्रणन तो हो नहीं पाएगी डीने जानन जानवर गड़े हैं?". ing subway